बच्चों, त्रिकोणमिति शब्द आपके लिए बिल्कुल भी नया नहीं है। कक्षा नौवीं और दसवीं में आपने त्रिकोणमिति का सामान्य परिचय पा लिया है और साथ ही आपने त्रिकोणमिति का उपयोग उन्नयन कोण और अवनमन कोण के विषय में किया हुआ है। अब हम आगे त्रिकोणमितीय में मापन की अलग-अलग पद्धतियों को देखेंगे। त्रिकोणमितीय शब्द ग्रीक भाषा के दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है। पहला ट्राइगोनोन, दूसरा मेट्रॉन। ट्राइगोनोन का मतलब होता है ट्रायंगल या फिर त्रिभुज और मेट्रोन का अर्थ होता है मीजर या फिर मापन। त्रिकोणमिति गणित की वह शाखा है जिसके अंतर्गत हम त्रिभुज से संबंधित कोण और मापों का अध्ययन करते हुए और भी अलग-अलग समस्याओं को हल करते हैं। यह वह शाखा है। अब हम देखते हैं कोण की परिभाषा। एक ही समतल में किसी परिक्रामी रेखा के उसकी प्रारंभिक स्थिति से अंतिम स्थिति तक के घूर्णन को कोण कहते हैं। कोण को धनात्मक और ऋणात्मक दोनों तरीके से हम माप सकते हैं। चलिए चित्र में देखते हैं। माना ये ओ ए एक किरण है और ओ जो है स्थिर बिंदु है। अब ये जो ओ ए है इसका स्थिर बिंदु ओ से, ओ तो स्थिर है लेकिन ए जो है वो घड़ी की उल्टी दिशा में आगे घूमता है और ओ भी अपनी एक अंतिम स्थिति को प्राप्त करता है। तो ये जो ओ ए और ओ के बीच में यहाँ पर जो विचलन दिखाई दे रहा है यही है कोण, जिसे हम थीटा, अल्फा, बीटा इस अलग-अलग चरों का इस्तेमाल करके हम इसे प्रदर्शित करते हैं। कोण धनात्मक भी होता है और ऋणात्मक भी होता है। जब कोण का मापन घड़ी की उल्टी दिशा में किया जाता है तो उसे धनात्मक लिया जाता है और जब कोण का मापन घड़ी की दिशा में किया जाता है तो उसे ऋणात्मक कोण कहते हैं। चतुर्थांश या फिर क्वाड्रेंट, एक समतल पर दो परस्पर लंबवत रेखाएँ जो एक दूसरे को ओ पर प्रतिच्छेद करती है, इनको हम निर्देशाक्ष कहते हैं। ये जो दिख रहा है ओ से एक्स या ओ एक्स एक्सिस, और इसी तरीके से ओ से वाई की ओर जो दिख रहा है या वाई से वाई डैश जो है ये वाई अक्ष है और एक्स से एक्स डैश जो है ये एक्स अक्ष है। तो यहाँ पर जो बन रहा है एरिया, ये प्रथम चतुर्थांश है, ये द्वितीय चतुर्थांश है, ये तृतीय चतुर्थांश है और यह जो है चतुर्थ चतुर्थांश है। अब हम आगे देखते हैं कोणों की मापन की पद्धतियां। कोणों की मापन की तीन पद्धतियां हैं। पहला है षष्टिक पद्धति या सेक्सागेसिमल सिस्टम, दूसरा है शतिक पद्धति या सेंटेसिमल सिस्टम और तीसरा है वृत्तीय पद्धति या फिर सर्कुलर सिस्टम। अब हम आगे एक एक को देखेंगे विस्तार से। पहला है षष्टिक पद्धति। इस पद्धति में एक समकोण को 90 बराबर भागों में विभाजित किया जाता है तथा इस प्रकार प्राप्त एक भाग को एक अंश या डिग्री कहा जाता है।
एक अंश के 60 बराबर भाग किए जाते हैं, जिसे कला या फिर मिनट्स कहते हैं, और इस एक कला को पुनः 60 बराबर भागों में भाग दिया जाता है। तो जो एक भाग है वह विकला कहलाता है। तो इस प्रकार हम लिख सकते हैं 60 विकला 60 डबल डैश। विकला के लिए डबल डैश का इस्तेमाल किया जाता है, कला के लिए सिंगल डैश का इस्तेमाल किया जाता है। तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं 60 विकला बराबर एक कला और 60 कला बराबर एक अंश और 90 अंश बराबर एक समकोण। अब चलते हैं सतिक पद्धति पर। कोण को मापने के लिए सतिक पद्धति में एक समकोण को 100 बराबर भागों में बांटा जाता है। इस प्रकार प्राप्त एक भाग को हम एक ग्रेड कहते हैं। एक ग्रेड को पुनः 100 बराबर भागों में विभाजित किया जाता है। प्रत्येक भाग को कला या मिनट कहते हैं और मिनट के सौवें भाग को, मतलब एक मिनट को फिर से 100 भागों में बांटा जाएगा, जिसे हम विकला या सेकंड कहते हैं। तो इस प्रकार हम लिख सकते हैं 100 विकला बराबर एक कला, 100 कला बराबर एक ग्रेड और 100 ग्रेड बराबर एक समकोण। वृत्तीय पद्धति। वृत्तीय पद्धति में कोण मापने का जो मात्रक है वह रेडियन है। इससे भी आप पूर्व में परिचित हैं। तो आइए हम चित्र में इसे समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर ये x, x डैश ये अक्ष है और y और y डैश ये दूसरा अक्ष है। तो इस तरीके से x और y दो निर्देशाक्ष हैं। इन दोनों का कटान बिंदु O या मूल बिंदु है। इस मूल बिंदु से r इकाई का त्रिज्या मानकर हम एक वृत्त खींचते हैं। अब ये जो वृत्त है x अक्ष में जहां पर प्रतिच्छेद कर रहा है x अक्ष को, वह बिंदु A है और O से लेकर के A तक की जो बिंदु है, O और A के बीच की जो दूरी है वह r इकाई है, जैसा कि हमने पहले कहा था। तो इसी लंबाई का अगर हम चाप ले लें तो एक चाप हम काटते हैं ए बी। अब ये जो बिंदु वृत्त पर स्थित B है उसे हम O से मिलाते हैं, तो O से A की जो दूरी है वही चाप की लंबाई ए बी है। तो इस प्रकार यहां पर जो कोण थीटा बन रहा है इसे हम एक रेडियन कहेंगे। या फिर हम दूसरे शब्दों में कह सकते हैं किसी वृत्त के केंद्र पर उसकी त्रिज्या के बराबर लंबाई के चाप द्वारा अंतरित कोण का परिमाण एक रेडियन है। एक रेडियन को वन और उसके घात में छोटा सा सी द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। और जैसा कि आप जानते हैं कि कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या होता है। सामान्यतः कोण को थीटा, चाप को एस और त्रिज्या को आर से प्रदर्शित किया जाता है। तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं थीटा बराबर एस बाई आर. वृत्त की परिधि की जो लंबाई है वह टू पाई आर होती है, ये आप पहले ही पढ़ चुके हैं। तो यहाँ पर यदि हम वृत्त की परिधि को वृत्त की त्रिज्या के बराबर भागों में विभाजित करें तो हमें कुल भागों की संख्या मिलेगी two pi r upon r equal to two pi. तो इस तरीके से वृत्त की परिधि द्वारा वृत्त के केंद्र पर बने कोण का मान 2 पाई रेडियन होता है। अब हम और आगे इसे समझें तो हम यह कह सकते हैं कि वृत्त की परिधि के केंद्र पर चार समकोण बने होते हुए, वृत्त के केंद्र पर चार समकोण बनते हैं, इसलिए हम लिख सकते हैं 2 पाई रेडियन बराबर चार समकोण या फिर 360 अंश। तो इस तरीके से हमें क्या मिल जाएगा, एक रेडियन बराबर चार बटे दो पाई समकोण या फिर 360 बटे दो पाई। आगे हम हल करेंगे तो मिलेगा दो बटे पाई समकोण या फिर इसे और जब आगे हल करेंगे तो आपको मिलेगा संतावन डिग्री सत्रह मिनट और 40 सेकंड, ये लगभग एक मान है। तो स्टैंडर्ड फॉर्म में अगर हम रिजल्ट अगर हमें उपयोग करना है तो हम ये करेंगे पाई रेडियन बराबर दो समकोण या फिर पाई रेडियन बराबर 180 अंश।